नमस्कार पिछली वीडियो में हमने जाना था जन्म कुनली में लग्ण में सभी ग्रहों के प्रभाव के बारे में उसी सीरीज में आज हम बात करेंगे जन्म कुनली यानि बर्थ चार्ट में second house यानि दोतिय भाव में सभी ग्रोहों के प्रभाव के बारे में जैसा कि आपको पता होगा दोतिय भाव यानि second house किन किन चीजों के लिए देखा जाता है सबसे पहले पैसे के लिए यानि धन के लिए वाणी के लिए अगर आप पुरुष हैं तो आपकी दाहिनी आँख के लिए अगर आप इस्तरी हैं तो बाई आँख के लिए कानों का विचार यहीं से किया जाता है पैतरक संपत्ती का विचार यहीं से किया जाता है वाणी का विचार यहीं से किया जाता है तो कुल मिला के देखा जाए तो second house भी बहुत ज्यादा important है, बहुत ज्यादा महतुपूर्ण है चली अब बात कर लेते हैं कि second house में कौन-कौन से grab बैट कर क्या-क्या result करते हैं सबसे पहले बात करते हैं सूरे की, अगर सूरे दोती भाव में बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति सपस्ट वादी होगा, ऐसा व्यक्ति to the point बात करेगा ऐसे व्यक्ति को gold में नवेस्ट करना, हीरे जवारात, खरीदना, सोना, खरीदना पसंद होगा मुगर समराट अकबर के मंत्री मंडल में एक व्यक्ति थे, अब्दुल रहीम खान खाना, वो भी एक astrologer थे, एक जोतिश थे, उनकी लिखी बहुत सी किताबें जो है, मार्केट में, आज भी astrology की फिल्ड में, ट्रेंडिंग में वो लिखते हैं कि अगर किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली के second house में सूर्य हो, तो ऐसा व्यक्ति अपनी शक्ति के लिए, अपनी संपत्ति के लिए बहुत बड़ा source बनाता है ऐसे लोग जिनकी कुंडली में second house में सन हो, ऐसे लोग अपने भाई बहनों के पीछे धन खर्च करने के पहले एक भी बार नहीं सोचते ऐसे लोग इसपश्टवादी हो जाते हैं, ऐसे लोग to the point बात करने वाले हो जाते हैं ऐसे लोग जिनके second house में सूर्य होता है, ऐसे लोग धन संपत्ति को कह सकते हैं, इस्थिर लक्षमी को खरीदने में ज्यादा भरोसा करते हैं सूर्य जब second house में होंगे, तो सूर्य को केवल एक ही द्रश्टी प्राप्त है, अश्टम की द्रश्टी तो अपनी सात्वी द्रश्टी से वो अश्टम भाव को देखेंगे, उनको एक ही द्रश्टी प्राप्त है, सात्वी द्रश्टी अश्टम में सूर्य, वैसे सूर्य और चंद्रमा को अश्टम का दोश नहीं होता, लेकिन अगर ये सूर्य पीडित हैं तो अश्टम भाव में बैटकर हट्डियों से समंधित और बालों से ये बाल ज़र्णने से समंधित कुछ परिशानी जरूर दे सकते हैं सूरे के बात बात करें अगर चंद्रमा की तो मून यानि चंद्रमा एक ऐसा ग्रह है जो जिस भाव से समंध बनाता है उसमें वेरियेशन ले आता है astrology में मानते हैं कि जो चंद्रमा होते हैं यानि जो मून होते हैं वो कभी पूरा नहीं होते हैं वो घड़ता बढ़ता रहता है इस वज़े से वो जिस भाव से समंध बनाते हैं उस भाव के प्रभाव में variation ले आते हैं इसलिए किसी की birth chart में अगर 11th house यानि आय भाव में moon हो चंद्रमा हो तो ऐसे लोगों को आपने देखा होगा कि उनकी income जो है वो fix नहीं रहती कभी ज्यादा कभी कम चंद्रमा अगर दूसरे भाव से समंध बना लेते हैं तो ऐसे लोगों को astrology में कहा गया है इन लोगों का चेहरा मुख जो है वो कमल के समान खुबसूरत होगा ऐसे लोगों की वाणी जो होगी सौम्य होगी polite nature के होंगे humble nature के होंगे ऐसे लोग निसंदे बहुत बुद्धिमान होंगे ऐसे लोग वक्त पर अपनी बुद्धी का प्रयोग करना भी जानते होंगे ऐसे लोग क्योंकि अब चंद्रमा अगर दोतिय भाव में है तो ऐसे लोगों की जो पैसा होगा जो money होगी उसमें variation हो जाते हैं ऐसे लोग कभी-कभी फिजूल खर्चि कर देते हैं ऐसे खर्च कर देते हैं जिनकी उनको अभी जिसक ticking की जरुरत नहीं थी अगर चंद्रमा यानी चंद्र दूस्रे भाव में तो ऐसा नहीं होता है चंद्रमा की या तथी असा घ्टी कोह कोई कास नुकसान नही इन कुछ condition में शनी की द्रिश्टी हो शनी के साथ बैठे हो तो इस condition में चंद्रमा थोड़ी से हो जाते हैं वीक हो जाते हैं तो आपको यह जबूर देख लेना है कि चंद्रमा वीक position में नई होने चाहिए अगर second house में Venus यानि शुक्र हों तो ऐसे लोग देखने में बहुत सुंदर होते हैं ऐसे लोग कहा क्या कि जिनके शुक्र लगन में second house में ये 12th house में हों इन तीनों भाव में से किसी भाव में शुक्र हों तो ऐसे लोग इतने attractive होते हैं कि समाज में इनकी अलग ही पहचान होती है ऐसे लोग समाज में अलग दिखाई देते हैं ऐसे लोगों की जो वाड़ी होती है ऐसे लोग संगीत में रूची रखते हैं ऐसे लोग अच्छे singer बन सकते हैं ऐसे लोग mimicry artist बन सकते हैं सोवर कर सकते हैं लेकिन यहां पर एक चीज ध्यान देने लाइक है कि शुक्र जब भी सेकेंड हाउस में बैठ कर अश्टम में दृष्टी डालेंगे और अगर शुक्र कमजोर है तो उनकी साथमी दृष्टी जो अश्टम भाव में पढ़ रही है इसको बिल्कुल अच्छा आमनाय बढ़ जाती है लेकिन इसके अलावा सेकेंड हाउस में शुक्रों को अभ्यक्ति को बहुत भागेशाली माना जाता है वेक्ति बुद्धि मान होता है देखने में बहुत सुंदर होता है आट्रेक्टिम नेचर का होता है वाणी उसकी बहुत मधूर होती है धन्द स ऐसा ग्रह जो अपना result बहुत जल्दी देता है बुद्ध अगर second house में बैठा हो तो second house से क्योंकि वाणी का विचार किया जाता है और बुद्ध वाणी के कारक है इसलिए ऐसे लोगों की speech एकदम flawless हो जाएगी ऐसे लोग अगर कोई बेकार सा topic भी आपके सामने discussion करेंगे तो आपको अच्छा लगने लगेगए क्योंकि उन लोगों के बोलने का तरीका ही इतना बड़िया होता है ऐसे लोगों के पास पैसा बहुत आता है बहुत जल्दी ये लोग अपनी कम उम्रे से कमाने लगते हैं ऐसे लोग बहुत आच्छी speech देते हैं ऐसे लोगों को दिमाग कहते हैं second house में हो, बुद्ध की साथवी दृष्टी अश्टमभाव में पड़ती है, अगर बुद्ध यहाँ पर नीज के हैं, कमजोर हैं, तो आठवी, साथवी दृष्टी से अश्टमभाव में देखने की वज़े से ऐसे लोगों को heart से related problem होती हुई देखी गई है, तो आपको यह चेक कर लेना है कि अगर आपकी पत्रिका में बुद्ध second house में है, तो कहीं वो degree wise या और किसी तरह कमजोर ना पड़ रहे हैं, बुद्ध के बाद बात करें गुरू की, गुरू अगर second house में हो, तो अगर गुरू अकेले हुए तो भावनाश करेंगे, इसमें कोई दोराय नहीं, लेकिन इसके बावजूद, गुरू भले ही कितने ही कमजोर होके किसी भाव में बैठे हो, लेकिन उनकी जो दृष्टी होती है, उसे अमृत कहा गया है, second house में बै आपको जोतिश अच्छी लगने लगेगी, ऐसी चीजें जो सारी दुनिया से या बहुत कम लोग उनके बारे में जानते हो, आपको जानने की जिग्यासा होने लगेगी, हाला कि कुछ पेट से related problem भी गुरू दे देते हैं, अगर वो अश्टम में अपनी दिश्टी डाल र जाता है, अगर आप अपनी जो आपके लाइफ पार्टनर है, उनके प्रति आप लोयल हैं, आपके आच्रण अच्छे हैं, गुरू आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट देंगे, लेकिन अगर आपके आच्रण खराब हैं, आपका करेक्टर जो है अच्छा नहीं है, या आ छोटी मोटी परिशानिया लगी रहेंगी, और अगर आपका शुक्र अच्छा है, या आप शुक्र के आपका आच्रण अच्छे हैं, आप दूसरों से बहुत अच्छे से बात करते हैं, आप लेडीज जो होती हैं, खास तोर पेस्तिरी जाती होती हैं, उनसे आप बहुत से व्यवहार रकते हैं, अपना उनका अपमान नहीं करते, अपने घर की लेडीज का अपमान नहीं करते, और शुक्र आपके अच्छे हो गया, तो गुरु यहां पे डेफिनेटली बहुत अच्छा रिजल्ट देंगे, पांच्वी दृष्टी डालके, छट्वे घर में प आपके द्वारा और आपकी कुंडली में अच्छा होना चाहिए, मंगल की अगर बात करें, मंगल दोती है स्थान में, तो दूसरे भाव में मंगल जो है, बहुत अच्छा नहीं कहा गया मंगल को दूसरे भाव में, ऐसे लोगों को कहा गया कि जिनके दूसरे भाव में यह सBook बोलएगा इसा लगेगा कि ये बोल रहा या दांट रहा ऐसा bas park kia !! क्योंकि मंगल की ऐसा मंगल की 3 वी साथ मी दूरष्टी इस्टम्भाव में पढ़ती है और अगर इस्टम्भाव बेडित आपka है तो 100% ऐसे इंसान के लाइफ में सरजरी जरूर होगी और कई बार दुरघटना या एक्सिडेंट होते हुए भी देखे गए हैं हाला कि दूसरे भाव में मंगल बैटके धन के लिए अच्छे होते हैं चौथी द्रिष्टी पंचम भाव में डालते हैं इस वज़े से व्यक्ति बहुत दिमान होता है लेकिन फिर भी इसमें नुकसान ज्यादा बताएगा है फायदे कम बताएगा अगर मंगल की उपर कहीं से गुरू की द्रिष्टी पढ़त रही है तो इन सारे चीजों में गिर चीजों में आवाज को धुरू करकश बना देते हैं फैट्रक संपत्ति के लिए बहुत अच्छा होता है ऐसा इंसान फैत्रिक संपत्ति को पालेता है उसे फैट्र को बलेता है यहां पर ऐसे 5 ज्रिष्टि डालते हैं चोथे घर में जो आपकी मा का घर है मा को इसमें श्यानक तरीके सां खिचाव हो जाता है और वो सीख भी लेता है सबसे बड़ी बात तो यह है कि वो सीख भी लेता है इसके बाद वो दस्वी द्रिश्टी डालते हैं और दस्वी द्रिश्टी से भी शनी जो है यहाँ पर 11th house को आए भाव को देखते हैं दस्वी द्रिश्ट तो इस टाइब से हमने आज 6 ग्रहों के बारे में माफ करेगा 7 ग्रहों के बारे में हम लोगों ने जाना और अब हमें राहु और केतु को second house में बात करने हैं मैं यहाँ पर आपसे यह खहना चाहता हूँ कि राहु और केतु दो ऐसे चायक रहे हैं जिनको आज कल बहुत ज्यादा मिस्लीड किया जा रहा है उनको लेकर बहुत सी जगए या बहुत से YouTube चैनल स्में आप देखेंगे कि राहु के लिए कुछ भी पोस्ट किया जा रहा है कुछ भी बोला जा रहा है कि तु के लिए या राहू और केतु को आपके समझने का जो जिस तरह आपको समझाया जा रहा है शायद वो तरीका उतना suitable नहीं है तो हम राहू और केतु को especially second house के result के लिए एक अलग से वीडियो बनाएंगे उस वीडियो में हम सिर्फ राहू और केतु की बात करेंगे कि अगर राहू second house में हो और केतु second house में हो तो क्या result होते हैं फिल हाल हमने सूरे से लेकर बुधतक यानि सभी ग्रहों को cover कर लिया आप अपनी जनुपत्रे का खोल के देखिए आपके second house में कौन सा ग्रै बैठाए आने वाली वीडियो में हम लोग इस सिरीज को पूरा करेंगे यानि हम लोग हर उनली के हर एक भाव में सभी ग्रहों के प्रभाव के बात में जानेगे ये वीडियो आपको कैसा लगा, informative लगा, अच्छा लगा, कैसा भी लगा ओ फ्लीज कॉमेंट करके बताइएगा अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को शेर कीजेगा एस्ट्रोलाजी यानि जो जोतिश है वो इतनी भी तफ नहीं है कि इसे कोई सीख न सके बस आपको जरूरत है इसे सरल नजरिये से देखने की, मेरी पूरी कोशिश है कि जोतिश को हम लोग इस टाइप से सीखने के कोशिश करेंगे कि आपको किसी एस्ट्रोलाजर की जरूरत न पड़े, उसे सीखने के बाद आप अपनी और अपने फैमली में किसी की भी पत्रिका वर्थ चाट को आसानी से देख सकेंगे तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद हरार मांते